Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूँ यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे, आप ही लोगों में से कई लोगों का ये सवाल है कि क्या सही में 2022 में हमारी सैलरी बढ़ेगी, यानी कि जो लोग यूएई में काम कर रहे हैं, यहाँ के वर्कर्स हैं या लेबर्स हैं, या बोल सकते हैं कि किसी कंपनी के अंडर में काम कर रहे हैं, तो क्या उनकी सैलरी बढ़ेगी, uae labour law में सैलरी को लेके क्या बोला गया है। तो आज इस वीडियो में मैंने आपका ही क्वेश्चन पिक किया है और उसको एक्सप्लेन करूंगी और सच्चाई बताऊंगी कि, कि क्या है, यहाँ की गवर्नमेंट क्या चाहती है, यहाँ के जो एम्प्लॉई हैं वो क्या चाहते हैं, एम्प्लॉयर क्या चाहता है, हर चीज़ मैं बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा ताकि पूरी अपडेट आपको पता चले। तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि uae labour law में सैलरी को लेके क्या लिखा है। तो uae labour law में सैलरी को लेके यही लिखा है कि इस साल 5 से 10% सैलरी की इंक्रीमेंट की जानी चाहिए, यानी कि 5 टू 10%, यानी कि अगर आपकी सैलरी 1000 दिरहम है तो उसको 1100 दिरहम करना होगा। तो 5 टू 10% उसमें लिखा हुआ है कि सैलरी इंक्रीमेंट होगी। अब बात करते हैं कि कितनी सच्चाई है इस चीज़ में। देखिए, लेबर लॉ में बहुत कुछ लिखा होता है, बट प्रैक्टिकली हमको बात करनी है कि प्रैक्टिकली यहाँ क्या होता है, कैसा सिचुएशन अभी है। तो देखिए, यूएई का मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहा था कुछ कुछ साल पहले से ही। कोविड के आने के बाद से यूएई का मार्केट काफ़ी डाउन हो गया था। अभी थोड़ी बहुत ठीक हो रही है क्योंकि एक्सपो था, तो एक्सपो के चलते थोड़ा बहुत यहाँ का मार्केट ठीक हुआ है और भी ठीक करने की कोशिश ये लोग कर रहे हैं और ठीक हो भी रहा है। तो अगर ठीक हो जाता है तो कई कंपनी सैलरी बढ़ाएगी बोली है। एक रिसर्च हुआ था, वो मैं अपनी पिछली वीडियो में आपको बताई थी, यानी कि यहाँ की कंपनीज़ को लेके एक रिसर्च किया गया था, उसमें कई सारे यानी कि 42% कंपनीज़ ने बोला है कि सैलरी बढ़ाई जाएगी, चाहे वो लेबर्स हों या कोई भी हो, सबकी सैलरी 5 टू 10% के अंदर हम लोग बढ़ाएंगे। तो ये हो गई सैलरी बढ़ाने की बात। अब बात करते कितनी सच्चाई है। तो मैं ये बता दूं कि यूएई की जो गवर्नमेंट है वो हमेशा यहाँ की जो कंपनीज़ हैं उनके फेवर में ज़्यादा रहती है, ये सच्चाई है यहाँ की। तो आप सब भी जानते होंगे कि यहाँ कंपनीज़ जो हैं अधिकतर जो बाहर के लोग होते हैं उनकी कंपनीज़ यहाँ पे होती है। कंपनीज़ अपनी मैन पावर रखती है, यानी कि अपनी एम्प्लॉयज़ रखती है। तो जो यहाँ की गवर्नमेंट है वो हमेशा फेवर करती है कंपनीज़ की, क्योंकि कंपनी डाले हुए हैं लोग यहाँ पे, तभी तो यूएई मार्केट रनिंग है, तो हमेशा फेवर में जाते हैं उन्हीं के। तो अभी जो है सैलरी बढ़ाना मतलब काफ़ी मुश्किल है उनके लिए। मैक्सिमम कंपनीज यही कह रही है कि सैलरी बढ़ाना मुश्किल है। और मैं ये भी बता दूं, फरवरी के बाद भी बहुत लोगों का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और कई लोगों का कॉन्ट्रैक्ट चेंज में भी गया है। तो कॉन्ट्रैक्ट जिनका चेंज में भी गया है या कॉन्ट्रैक्ट बना है उनकी भी सैलरी बढ़ाई नहीं गई है। जो सैलरी थी वही सैलरी है, या उस कंपनी में जो पहले सैलरी दी जाती थी उस मतलब जिस भी पोजीशन में हो, जितनी सैलरी दी जाती थी उसी सैलरी से नया कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है। तो कोई भी इंक्रीमेंट नहीं है। मैं मैक्सिमम कंपनीज की बात कर रही हूँ। मैंने आपको बताया था कि सच्चाई मैं बताऊंगी, थोड़ा बहुत मुझे रिसर्च करने दीजिए, जानने दीजिए, उसके बाद मैं बताऊंगी। तो यही है कि बहुत कम कंपनी सैलरी बढ़ा रही है, यानी कि मैक्सिमम जो चांसेस हैं नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं सैलरी नहीं बढ़ेगी। तो ये सच्चाई आपको जान लेनी चाहिए कि इस साल के मिड तक मिड तक तो कोई भी सैलरी नहीं बढ़नी है। मिड में बोल रहे मार्केट कंडीशन थोड़ा अच्छा होगा यूएई का, उसके बाद में भी बढ़ सकता है, बट उसके आगे नहीं बढ़ेगा। तो अभी करंट सिनेरियो यही है सैलरी को लेके कि जो आपकी सैलरी है वही रहेगी। नया कॉन्ट्रैक्ट भी जिनका हो रहा है वो पुराने सैलरी से ही हो रहा है, या पुरानी सैलरी जो दी जाती थी उतने ही सैलरी में भी नया नया कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है। कुछ भी बढ़ा चढ़ा के, यानी कि फाइव परसेंट बढ़ा के सैलरी या टेन परसेंट बढ़ा के सैलरी, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। तो uae labour law में एक जगह बस यही लिखा है five to ten percent salary बढ़ाने का, उसके बाद कोई भी परमानेंट ऐसा नहीं लिखा है कि बढ़ाना ही होगा, मे भी लिखा है यानी कि बढ़ सकता है। तो इस साल के मिड तक कोई भी चांसेस नहीं है आपकी सैलरी बढ़ने का। आप जिस भी सैलरी में काम कर रहे हो उसी सैलरी में काम करना होगा। बहुत लोग कंपनी चेंज को लेके सवाल कर रहे हैं कि छः महीना नहीं हुआ है, कंपनी को चेंज करना है, ये करना है, तो उनका भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि कमेंट में इतना लंबा कमेंट लिखना मतलब पॉसिबल नहीं होता। आप लोग समझ सकते हैं कितना लंबा लंबा सबको रिप्लाई करना। मैक्सिमम लोग यही चाहते हैं कंपनी चेंज करना है, क्या करना है, तो उसके हिसाब से तो मैं पूरा डिटेल वीडियो बनाऊंगी कि जिसमें मैं बताऊंगी कैसे कंपनी चेंज करना है, प्रोबेशन पीरियड क्या रहता है, कितना नोटिस पीरियड में आपको काम करना होगा, लास्ट में कितना पैसा आपको देना होगा या वो लोग देंगे, हर चीज़ मैं डिटेल में आपको ज़रूर बताऊंगी। तो सैलरी को लेके गाइज यही अपडेट है अभी तक कि इस साल कोई भी सैलरी आपकी नहीं बढ़ी, आप जिस भी सैलरी में काम कर रहे हैं उसी सैलरी में आपको काम करना पड़ेगा। मिड तक तो श्योर हूँ मैं कि हाँ नहीं बढ़ेगी सैलरी, उसके बाद में भी आपकी सैलरी बढ़ सकती है। तो गाइज I hope ये वीडियो आपको हेल्प हुई होगी। और भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन का मैं वीडियो बनाती हूँ कि जो मैक्सिमम क्वेश्चंस होंगे उनके ऊपर अलग से वीडियो मैं बोल के अपडेट कर देती हूँ ताकि पूरे चीज़ आपको क्लियर हो जाए। तो गाइज मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.